हेलो दोस्तों, Competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका हार्दिक अभिनंदन है। मैं आपका दोस्त एम एम आलम। हम लोगों ने संविधान सभा पढ़ा और उसके बारे में जानने की कोशिश की, बहुत कुछ जाना भी और बहुत कुछ बाकी भी है और लगातार पढ़ते पढ़ते वो चीज़ें आप और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। उसी के क्रम में हम उसके एमसीक्यूज जो हैं उस पर बेस्ड जो क्वेश्चन है उसको थोड़ा प्रैक्टिस करते हैं। ये ध्यान रखिएगा कि यही क्वेश्चन ऐसे नहीं है कि हाँ यही क्वेश्चन आने वाले हैं, बिल्कुल मान के चलिएगा इस चीज़ को कि हम यहाँ पे सिर्फ एक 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 तरीका सीख रहे हैं, एक, एक कहना चाहिए एक डायरेक्शन हमको मिल रहा है और बाकी जो तैयारी करनी है इसी डायरेक्शन में आगे बेहतर तरीके से करनी है आपको। और हमेशा मैं कहूँगा कि आप ऑथेंटिक बुक से पढ़ने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा, रेडीमेड और बहुत शॉर्टकट जो है वो कोशिश मत कीजिएगा, नहीं तो हमेशा जो है प्री के चक्कर में कुचक्र में फंसे रह जाएंगे। जैसे मान लीजिए क्या है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करते हैं कि जो कीज़ वगैरह, जो कुंजी वगैरह, सारांश वगैरह, पता नहीं क्या क्या चीज़ें मार्केट में अवेलेबल हैं, आप उनको लेते हैं और उसको बिल्कुल रट्टा मार करके रखते हैं, है ना, रट्टा मार करके रखते हैं और कहीं से कुछ समझ आपकी डेवलप नहीं होती है। तो ऐसा हो सकता है एक साल, दो साल, तीन साल पढ़ने के बाद आपका ये हो सकता है प्री निकल जाए, लेकिन प्री निकलने के बाद मेंस निकलने में बहुत मुश्किल आएगी, है ना। तो मेंस आपने दिया, मेंस आपका नहीं निकला, फिर अगली बार आप फिर से प्री की तैयारी में आए, फिर से उसी रट्टा मार वाले चक्कर में पड़े रहे। तो हो सकता है कि फिर एक आध बार और आपका निकल जाए, लेकिन उसके आगे जो है आपका प्री भी निकलना मुश्किल हो सकता है, है ना। इसलिए बहुत अच्छी स्टडी करनी है तो एक ऑथेंटिक बुक पकड़िए। सबसे अच्छी शुरुआत तो एनसीईआरटी से होती है, एनसीईआरटी से शुरुआत कीजिए। बहुत जल्दी जल्दी एग्ज़ाम देने की कोशिश मत कीजिए, पहले अपने आप को देखिए कि आप तैयार हैं कि नहीं। अगर प्री निकल जाएगा तो मेंस में चूँकि कम टाइम मिलता है तो उतने कम समय में आपका मेंस जो है तैयार हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, है ना। तो इसीलिए क्या है, प्री की तैयारी ही इस तरीके से कीजिए कि आपके मेंस की तैयारी के लिए भी वो क्या है फिफ्टी से ज़्यादा परसेंट तक वो क्या कर सके, वो आपको एक तरीके से मजबूत बना दे कि हाँ अब मैं जो है जो तीन महीने का वक्त मिला है मुझे, उसमें तीन महीने में मैं अपने मेंस की तैयारी बेहतर तरीके से कर सकता हूँ, है ना। तो अलग-अलग नहीं है ये कि ऐसा नहीं कि प्री की तैयारी अलग है, मेंस की तैयारी अलग है, इंटरव्यू की तैयारी अलग है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। प्री की तैयारी से ही आप एकदम अच्छी से बुक पकड़िए और बेहतर तरीके से पढ़िए। हम लोग की तरफ से जो भी हो सकता है वो हम कर रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो करना है वो आपको खुद करना है, ठीक है। चलिए आइए हम चलते हैं उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए हम शुरू करते हैं एमसीक्यूज़ संविधान सभा का, है ना। तो पहला क्वेश्चन है, बहुत सामान्य सा क्वेश्चन है, इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है और आपका जैसा क्वेश्चन आता है उसी तरीके की कोशिश की गई है कि वो सिंपल सिंपल क्वेश्चन उसमें रखे जाएं, है ना। संविधान सभा का गठन आधारित था, तो हमको ये मालूम है कि संविधान सभा का गठन जो है आधारित किस पर था भाई, वो था कैबिनेट मिशन में, है ना। ठीक है, कैबिनेट मिशन में जो 1946 में आया था, कैबिनेट मिशन के आधार पर क्या है, संविधान सभा का गठन किया गया था, सीटों का आवंटन किया गया था और भी कई सारी शर्तें थी वहाँ पे। तो वो सब चीज़ें जो है कैबिनेट मिशन के तहत, हम ये जानते हैं क्रिप्स मिशन में क्या किया गया, स्वीकार किया गया था कि हाँ एक संविधान सभा भारतीयों के लिए होनी चाहिए, है ना। इसके पहले भी जो अगस्त प्रस्ताव आया था 1940 में, वहाँ भी एक तरीके से क्या है, एक तरीके से स्वीकार ही किया गया था, लेकिन आ, बहुत सारी उसमें शर्तें थी, बहुत सारी बातें थी, विभिन्न वजहों से वो आगे नहीं बढ़ पाया। लेकिन इसको जो मूर्त रूप मिला है संविधान सभा के गठन को, वो क्या मिला है, कैबिनेट मिशन के आधार पर मिला है, इस प्रस्ताव के आधार पर मिला है। तो ये आपका प्रश्न का उत्तर क्या होगा, कैबिनेट मिशन होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, संविधान सभा की प्रथम बैठक किस तिथि को हुई थी, है ना। संविधान सभा की प्रथम बैठक, देखिए हमेशा याद रखिएगा कि ये जो आप ऑप्शन देख रहे हैं ना, ये बहुत क्लोज है। अगर आपने बहुत ध्यान से नहीं पढ़ा है ना, तो आप क्या है, बस आप आपने ये कुछ चीज़ जैसे याद कर लिया, 9 दिसंबर आपने याद कर लिया है ना, या फिर 9 दिसंबर भी नहीं, 9 तारीख ही आपके दिमाग में स्ट्राइक कर रहा है, या फिर आपने 9 दिसंबर 1946 को ध्यान नहीं दिया है, 1946 से सैंतालीस ये ध्यान नहीं दिया है, तो अब इसमें क्या होगा, आपके साथ मुसीबत ये हो जाएगी कि बहुत क्लोज टाइप के क्या है आपके ऑप्शन है, थोड़ा सा भी कन्फ्यूज़न हुआ तो आपका एक मार्क चला गया। ठीक है, इसलिए बहुत ध्यान से देखिएगा, है ट्रेडिशनल चीज़ ही, लेकिन थोड़ा सा भी आपने क्या किया, ध्यान नहीं दिया है तो आपका आंसर जो है वो गलत हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे प्रथम बैठक जो है, हम लोग जैसे जानते हैं, प्रथम बैठक जो है वो 9 दिसंबर है ना, 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। ठीक है, और दूसरी जो है वो 11 दिसंबर 1946 को हुई थी। तीसरा जो है वो 13 दिसंबर 1946 की हुई थी। ठीक है ना, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है और इसमें जो सही आंसर होगा वो 9 दिसंबर 1946 होगा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन प्रस्ताव के आधार पर संविधान सभा के लिए हुए चुनाव में ब्रिटिश भारत के लिए आवंटित दो सौ छियानवे सीटों में से, ध्यान रखिएगा तीन प्रकार की वहाँ पे व्यवस्थाएं थीं, एक था ब्रिटिश भारत है ना, दूसरा जो था कमिश्नरी, कमिश्नरी प्रांत, और तीसरा जो था वो देशी रियासतें, है ना। तो तीन थी, तीन थी, उसमें से हम ब्रिटिश भारत की बात कर रहे हैं, जिसमें कि क्या है दो सौ छियानवे सीटों की बात की गई थी कि यहाँ दो सौ छियानवे सीटों के लिए क्या होगा, चुनाव होगा, है ना। तो अब ये प्रश्न बन रहा है कि दो सौ छियानवे सीटों में से कितनी सीटें जो है कांग्रेस ने जीती, है ना। तो 202, 204, 206, 208, तो इसमें हम लोगों ने पढ़ा क्या, 208। ठीक, ध्यान रखिएगा ये भी बहुत क्लोज है, है ना। थोड़ा सा भी आपने क्या है दिमाग में अगर कोई चीज़ आपका कन्फ्यूज़न अगर पैदा हुआ है, वो वजह सिर्फ यही होती है कि आपने अच्छे से पढ़ाई नहीं की, इसलिए कन्फ्यूज़न पैदा होता है। आपने बहुत ध्यान से पढ़ा है तो इसका मतलब ये है कि आपको ये क्लियर रहेगा और ये आपका आंसर सही होगा। ठीक, चलिए आगे चलते हैं।
संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे, बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, पूछा पूछता ही रहता है ये, विभिन्न जो प्रोविंशियल एग्जाम होते हैं उसमें ये सब पूछता रहता है, तो ये बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, बहुत सामान्य सा इसका आंसर है। आंसर सामान्य नहीं है, विशेष है, क्योंकि सर बी एन राव जो है बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्ति हुए थे। ये भारतीय जो इतिहास में बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति थे, सामान्य नहीं थे, है ना। प्रश्न सामान्य है लेकिन इसका उत्तर में ये जो सर बी एन राव हैं वो बहुत ही विशेष हैं, है ना। तो ये इसके सही आंसर जो होगा क्या होगा, बी एन राव, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। संविधान सभा में महिलाओं की कुल संख्या थी, है ना। आपको जब मैं पढ़ा रहा था तो उसमें ये पॉइंट जो है मिसिंग था, है ना, उसको जो मिसिंग था उसको हम यहाँ पूरा करते हैं, ठीक है ना। संविधान सभा में महिलाओं की कुल संख्या जो थी वो क्या थी, पंद्रह थी, ठीक, पंद्रह थी। और इसमें अगला क्वेश्चन देखिए, पंद्रह पंद्रह तो थी ही, शुरू में जो था वो कुछ कम था, नौ के आसपास थी, लेकिन आगे चल के वो पंद्रह हो गई थी, है ना। तो ये पूछता है कि कितनी थी, तो पंद्रह ही बताइएगा सीधा सीधा, है ना। चलिए आगे चलते हैं। संविधान सभा में एकमात्र मुस्लिम महिला सदस्य कौन थी भाई? इसमें देखिए थोड़ा सा जो ऑप्शन है कुछ अजीब सा बनाया गया है ताकि आपके दिमाग पर थोड़ा जोर पड़े। आपने अगर अच्छे से पढ़ाई नहीं की है तो कन्फ्यूज़न पैदा हो और ये आपको एहसास कराए कि आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से पढ़ेंगे तभी आपका कन्फ्यूज़न क्रिएट नहीं होगा, है ना। तो यहाँ पे जो आपका आंसर होगा वो क्या होगा, बेगम एजाज रसूल, ठीक है। ये ध्यान रखना है, बेगम एजाज रसूल एकमात्र मुस्लिम महिला सदस्य थी आपके संविधान सभा में, ठीक है। अगला चलते हैं। प्रारूप समिति में एकमात्र मुस्लिम सदस्य थे। प्रारूप समिति में एकमात्र मुस्लिम सदस्य, देखिए यहाँ पे जो भी नाम है वो सब आप अगर हिस्ट्री थोड़ा सा भी पढ़े हुए हैं, संवैधानिक विकास पढ़े हुए हैं, तो ये सब नाम जो है आपके क्या है बिल्कुल एक तरीके से आता रहता है, है ना। उसमें से एक नाम जो है अगर आपने प्रारूप समिति के सारे सदस्यों को नहीं पढ़ा है तो ये मोहम्मद सादुल्ला का नाम आपने नहीं सुना होगा इतिहास में, मतलब फ्रिक्वेंटली ये नाम नहीं आता है, है ना। तो आप जो है फिर इसको ध्यान नहीं देंगे, फिर इसमें से ध्यान देंगे कि ये हो सकते हैं, ये हो सकते हैं, ये हो सकते हैं, ये लगता है ये हो सकते हैं, है ना। तो ऐसा होता है एग्जामिनेशन हॉल की बात मैं आपको बता रहा हूँ, एग्जामिनेशन हॉल में ऐसा होता है, इसलिए क्या है आपको अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे अंदाज में करना है, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना है कि इसमें सही आंसर जो है आपका मोहम्मद सादुल्ला है। मोहम्मद सादुल्ला जो है वो आ, मुस्लिम लीग से असम से चुने गए थे संविधान सभा के लिए, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। संविधान निर्माण की अवधि थी, अब ये देखिए बहुत क्लोज टाइप के जो है आपको कोशिश किया गया है ऑप्शन बनाने का। अब इसमें आपने ठीक से नहीं पढ़ा है तो कन्फ्यूज़न तो क्लियर हो क्रिएट होगा ही। तो इसमें आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि दो वर्ष ग्यारह माह ग्यारह दिन नहीं, दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन, एक वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, तीन वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। तो इसमें सही आंसर जो है वो आपका ये है। ये क्वेश्चन बहुत फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है, बहुत बार बार देखने को मिलता है विभिन्न प्रकार के एग्जाम्स में, इसीलिए कम से कम जो ट्रेडिशनल क्वेश्चन है उसको आप गलत मत कीजिएगा, है ना। जो ट्रेडिशनल क्वेश्चन है जो फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं तो वो क्वेश्चन आपके गलत हो रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आपके प्री को को निकालने के जो चांसेस होंगे वो कम होते जाएंगे। इसलिए ध्यान रखिएगा कि आपके जो पिछले साल के जो क्वेश्चन आए हुए हैं उसको बार बार देखिएगा, बहुत अच्छे समझिएगा, उससे आपको क्या ट्रेडिशनल क्वेश्चन आपको गलत नहीं होंगे। दूसरी बात यह है कि आपको एक डायरेक्शन भी मिलेगा कि पैटर्न क्या है एग्जाम का, किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, है ना। तो उस तरीके जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसी तरीके से आप अपनी तैयारी कीजिए, है ना। सिर्फ पढ़ते रह जाएंगे तो कोई मतलब नहीं है ना, एक स्ट्रेटजी के तहत पढ़ाई करेंगे तभी आपका क्या होगा, सिलेक्शन होगा, है ना। चलिए, तो ये क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। संविधान दिवस मनाया जाता है, है ना। संविधान दिवस देखिए 26 नवंबर, 26 जनवरी, 15 अगस्त, 15 सितंबर, है ना। तो अब यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि 2015 से, है ना, 2015 से क्या किया गया है सरकार के द्वारा 26 नवंबर, 26 नवंबर से क्या किया गया है, संविधान दिवस मनाने की बात की गई है, ठीक है ना। तो ये चीज़ जो है ध्यान में रखने वाली बात है, 26 नवंबर इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। 26 नवंबर को संविधान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है, है ना, मनाया जाता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर की 125वीं जन्मतिथि, बी आर अंबेडकर की अम्बेड, बी आर, बी आर अंबेडकर की 125वीं पुण्यतिथि। देखिए ये सब चीज़ें बहुत क्लोज हैं, है ना। 26 नवंबर उन्नीस सौ तीस में कांग्रेस के कराची अधिवेशन स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। नहीं, ये गलत है, लेकिन मैं आपको कंफ्यूज करने के लिए सब, आ, आ, ये ऑप्शन बना रहा हूँ, है ना। 26 नवंबर 1942 को गांधी जी द्वारा पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करने का ऐसा कोई बात नहीं हुई थी, लेकिन आपको अगर आपने अच्छे से नहीं पढ़ा है तो यही सब लगेगा कि इसी में से कोई हो सकता है, है ना। तो ये ध्यान रखिएगा कि ये जो है एक सौ पच्चीसवीं जन्मतिथि की बात कर रहा है ये, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। भारत स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के पारित होने के पश्चात संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसको हम प्रश्न के रूप में अगर देखने लगते हैं, एग्जामिनेशन हॉल के प्रेशर में इस तरीके के प्रश्न देखते हैं, तो हम थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग चलाने लगते हैं। थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग चलाने के चक्कर में क्या होता है, बहुत सामान्य सा प्रश्न जो है वो गलत हो जाता है आपका, ठीक है ना। तो हमको जैसा कि मालूम है कि उन्नीस सौ उन्नीस सौ छियालीस है ना, 1946 की अगर हम बात करें तो 9 दिसंबर को प्रथम संविधान सभा की प्रथम बैठक जो है 9 दिसंबर को हुई थी, है ना। तो यहाँ पे क्या थे, अस्थायी अध्यक्ष थे सच्चिदानंद सिन्हा। लेकिन जब 11 को द्वितीय बैठक जब आयोजित हुई तो उसमें क्या है, एक स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को नियुक्त कर दिया गया, ठीक है ना। और ये ध्यान में रखने वाली बात है कि हमने यहाँ मेंशन कर दिया है कि भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के पारित होने के पश्चात संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे। तो आप में से ज़्यादातर लोग जो अच्छे से नहीं पढ़े होंगे तो यही सोचेंगे ये प्रश्न बनाया है, इसका मतलब ये है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद तो थे, लेकिन लग रहा है उन्नीस सौ सैंतालीस का स्वतंत्रता अधिनियम जो पारित हुआ उसके बाद जो है अध्यक्ष बदल गए, है ना। तो ऐसा सोच के फिर क्या है, आप इस ऑप्शन को किनारे कर देंगे, फिर इसमें से सोचना शुरू करेंगे। अब इसमें से सोचना शुरू करेंगे तो इसका मतलब यह है कि किसी को भी मार सकते हैं, जी वी मावलंकर भी याद आ सकते हैं, सच्चिदानंद सिन्हा भी, एस सी मुखर्जी भी, कोई भी आपको दिमाग में आ सकता है। तो बहुत दिमाग लगाने के बाद क्या करेंगे, इस प्रश्न का उत्तर आप गलत कर देंगे। तो ऐसी गलती नहीं करना है, ऐसी गलती से बचना है। तो इसलिए ध्यान से आप पढ़िएगा कि भारत स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ के पारित होने के पश्चात जो है संविधान सभा के अध्यक्ष जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही थे, है ना। बस एक बदलाव आया था, वो क्या आया था, जो संविधान सभा थी उस संविधान सभा को दो प्रकार के कार्य सौंप दिए गए। एक जो संविधान सभा के रूप में क्या था, जो संविधान का निर्माण करने का कार्य था, वहीं इसी संविधान सभा को एक विधायिका के कार्य भी दे दिया गया था, जो अपने देश के लिए कानून बनाए और उसको लागू करे, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान में रखने वाली बात है कि ये जो अलग-अलग कार्य थे तो अलग-अलग दिनों में किए जाते थे। जब जब संविधान सभा संविधान सभा के रूप में क्या करता था, बैठक करता था, तो उसके अध्यक्ष कौन होते थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद होते थे, ठीक है ना। और जब वो विधायिका के रूप में काम करता था तब उसके अध्यक्ष कौन हो जाते थे, जीवी मावलंकर हो जाते थे, ठीक है ना। तो ये जो डिफरेंस है इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ये प्रश्न सिर्फ और सिर्फ आपके कंफ्यूजन को बढ़ाने के लिए है। मैं बार बार आपसे कह रहा हूँ कि ये प्रश्न सोच समझ के बनाया गया है ताकि आपको एग्जामिनेशन हॉल का जो प्रेशर है, वहाँ पे जो कन्फ्यूज़न क्रिएट होता है, उससे आपको बचाया जा सके और आपके सिलेक्शन को आराम से बेहतर बनाया सके और बहुत इजी किया जा सके, ताकि आप बेहतर तरीके से सेलेक्ट हों और जल्दी से जल्दी एक प्रशासनिक अधिकारी बने, ठीक है ना। तो यही कोशिश मैं कर रहा हूँ। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरी ये कोशिश आपको अच्छी लगी या नहीं लगी, या फिर कोई भी सुझाव देना चाहते हैं। मैं भी एक इंसान हूँ, मुझसे बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ होती हैं, गलतियाँ करता हूँ तभी आप पढ़ा रहा हूँ, नहीं तो मैं भी एक आईएएस ऑफिसर होता है ना, लेकिन अभी आपके सामने हूँ तो इसका मतलब ये है कि बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ मैंने की हुई हैं। तो मैंने अपने गलतियों से जो सीखा है वही चीज़ चाह रहा हूँ कि मैं जो सीखा हूँ वो आपके सामने तक, आपके पास तक लेके जाऊँ, ताकि आप वो गलतियाँ ना करें, ठीक है ना। ये मेरा फ़र्ज़ भी है और मैं इस फ़र्ज़ को करने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको बताना है कि मैं इस फ़र्ज़ को निभाने में कितना सफल हो रहा हूँ और कितना असफल हो रहा हूँ। असफल हो रहा हूँ तो कोई सुझाव हो तो प्लीज़ मुझे वो कमेंट के ज़रिए से बताने की कोशिश कीजिएगा। आगे चलते हैं, ठीक है। संविधान सभा के समक्ष संविधान की प्रस्तावना किसने प्रस्तुत की थी? आसान सा क्वेश्चन है मेरे समझ से, है ना। तो ये तो जवाहरलाल नेहरू ने ही की थी ना, जवाहरलाल नेहरू ने ही क्या किया था, संविधान की प्रस्तावना किसने प्रस्तुत की थी? तो ये जवाहरलाल नेहरू ने, उद्देश्य प्रस्ताव कह सकते हैं इसको, प्रस्तावना तो बाद में कहलाया, लेकिन ये उद्देश्य प्रस्ताव के रूप में ज़्यादा था, ठीक है, उद्देश्य प्रस्ताव के रूप में, तो इसको जवाहरलाल नेहरू ने प्रस्तुत किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन, यही ध्यान रखिएगा कि जो उद्देश्य प्रस्ताव था वो उद्देश्य प्रस्ताव ही जो आगे चल करके जब देश का संविधान लागू हुआ, है ना, संविधान बन के तैयार हुआ, लागू हुआ, उसके बाद उसको प्रस्तावना के रूप में क्या किया गया, उसी उद्देश्य प्रस्ताव को ही स्वीकार कर लिया गया था, ठीक है। चलिए, सूची एक को दो से सम्मिलित करना है और सही उत्तर का चयन करना है आपको, है ना।
थोड़ा सा मिस प्रिंटिंग है भाई, ये टी टी कृष्णमाचारी हैं। संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे भाई? हम लोगों ने पढ़ा है ना, तो ये क्या थे आपके एस सी मुखर्जी थे, है ना। तो इसका मतलब ये है कि ये ऑप्शन चार इसका सही उत्तर होगा। संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष, जो कि दूसरी बैठक हुई थी ना, पहली बैठक में तो अस्थायी अध्यक्ष के रूप में सच्चिदानंद सिन्हा, है ना। फिर दूसरी जब बैठक हुई थी 11 दिसंबर 1946 को, तो उसमें स्थायी अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और उपाध्यक्ष के रूप में एच सी मुखर्जी को नियुक्त किया गया था, ठीक है ना। तो ये हो गया पहले का चौथा। फिर प्रारूप के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य की बात अगर करें तो ये कौन थे भाई इसमें से, ठीक है, ये होंगे तीसरा के मुंशी, ठीक है। और राज, मुझे लगता है कि ये प्रश्न जो है वो थोड़ा सा, फिर भी चलिए इसको कर ही लेते हैं। संघ संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे भाई? जवाहरलाल नेहरू, है ना। तो आपका बचा क्या? आपका बचा ये तीन हो गया, चार हो गया, ये हो गया टी टी कृष्णमाचारी। संघ संविधान समिति के अध्यक्ष हो गए, ये दो हो गया, है ना, ये दो हो गया। और प्रारूप के मूलतः एकमात्र कांग्रेसी सदस्य जो थे वो ये तीन हो गया। और संविधान सभा के पहले उपाध्यक्ष एस सी मुखर्जी हो गया। तो बच रहे हैं V T Krishna, T T Krishnamachari. तो इसका मतलब राजस्थान की रियासतों का प्रतिनिधित्व करने वाले संविधान सभा के सदस्य के ये होगा आपका, है ना। तो इसका मतलब सही आंसर क्या हुआ भाई? फोर थ्री वन टू, है ना, यही हुआ ना, फोर थ्री वन टू, ये वन हुआ और ये टू हुआ, ठीक है। तो इसमें देखते हैं फोर थ्री वन टू, ये आपका क्या हुआ, सही आंसर हुआ, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से संघ संविधान समिति का अध्यक्ष कौन था? संघ संविधान समिति के अध्यक्ष कौन थे भाई? देखिए इसमें जवाहरलाल नेहरू थे। आपको मैंने कहा था जब पढ़ा रहा था तो मैं आपको एक लिस्ट दिया था, मैंने कहा था स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा उसका, तो आपको सारी समिति, ये फैक्चुअल क्वेश्चन है तो इसका मतलब ये है कि मुझसे गलतियां हो सकती हैं, मैं गलती कर सकता हूँ, लेकिन आप तो सक्षम हो रहे हैं ना भाई, आप सक्षम हो रहे हैं तो सही आंसर तो आप ढूंढ ही लेंगे, है ना। हमेशा ध्यान रखिएगा कि मैं कितना अच्छा टीचर हूँ ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, आप कितने अच्छे स्टूडेंट हैं ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सिलेक्शन के लिए टीचर से ज़्यादा अच्छा स्टूडेंट को होना चाहिए, है ना। सिलेक्शन आपको पाना है, इसलिए ध्यान रखिएगा कि मैं जितनी कोशिशें कर रहा हूँ इसका कई गुना ज़्यादा आपको क्या करना होगा, कोशिश करना होगा। आप किसी और के लिए नहीं, अपने लिए कर रहे हैं। अपने लिए करने के बाद फिर पूरे देश के लिए, पूरी मानवता के लिए करेंगे, है ना भाई। तो इसका मतलब ये है कि आप बहुत अच्छे स्टूडेंट बनने की कोशिश कीजिए, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं हम लोग। भारतीय गणतंत्र की 26 जनवरी 1950 को संवैधानिक वस्तुस्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था? लोकतंत्रात्मक गणतंत्र था, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य था, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य था, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक। देखिए जिस समय जो है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संवैधानिक वस्तुस्थिति क्या थी बोल रहा है, तो उस समय जो लागू किया गया था ना, तो उसमें क्या है, यही स्थिति थी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य। बाकी चीज़ें जो है बाद में, जैसे मान लीजिए क्या समाजवादी है, धर्मनिरपेक्ष है, ये सब जो चीज़ें हैं ना बाद में जोड़ी गई थी। वस्तु स्थिति क्या थी? वस्तु स्थिति ये थी कि जब देश का संविधान छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ था तो ये जो है आपका क्या था, उसकी वास्तविक वास्तविक रूप से यही लिखा हुआ था उसमें। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान भारतीयों की इच्छा के अनुसार होगा, ये कथन है। किसका कथन है भाई? हम लोगों ने पढ़ते हुए देखा था कि ये कथन जो है महात्मा गांधी का है, है ना, महात्मा गांधी का है, इसको ध्यान रखना है आपको। 1925 में दिल्ली में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी, है ना? तो जो हमने देखा था कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिया बिल, है ना, जिसमें क्या है, जिसको कि तेज बहादुर सप्रू जो थे उनकी समिति ने क्या किया था, तैयार किया था और जिसको पेश किया था, पेश किया गया था क्या है, जो एक सर्वदलीय सम्मेलन दिल्ली में 1925 में आयोजित हुई थी, वहाँ पे इसको क्या किया गया था, पेश किया गया था, जिसमें संविधान सभा की स्पष्ट मांग रखी गई थी। तो ये कहा जाता है कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए की दिशा में एक पहला महत्वपूर्ण कदम जो था वो यही था। तो अब इसके बारे में पूछा ये जा रहा है कि इसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो इसकी अध्यक्षता जो है वो महात्मा गांधी ने की थी। ठीक है, किसने की थी? महात्मा गांधी ने की थी, इसको ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। फिर अगला है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का प्रथम स्थायी अध्यक्ष संविधान सभा के किस बैठक में नियुक्त किया गया था, है ना। इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछ सकता है, है ना। तो ये हम लोगों ने देखा था क्या, द्वितीय बैठक में इसको क्या किया गया था, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को स्थायी अध्यक्ष के रूप में क्या किया गया था, नियुक्त किया गया था, है ना। सामान्य सा आसान सा क्वेश्चन है। नेहरू के उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया गया भाई। अब देखिए क्या है आपका बहुत क्लोज टाइप का है ना। देखिए 22 जनवरी 1946, 22 जनवरी 1947, 24 जनवरी 1946, 24 जन 24 जनवरी 1947 है ना। तो बहुत क्लोज टाइप का है। अगर आपने ध्यान से नहीं पढ़ा है तो ये आपको श्योर है, श्योर है कि आपको कन्फ्यूजन क्रिएट करेगा ही करेगा, है ना। तो एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले इन सब चीज़ों को, इन वस्तु स्थितियों को समझिए आप कि वहाँ एग्जामिनेशन हॉल में जाने के बाद क्या क्या गलतियाँ हो सकती हैं जिसकी वजह से आप एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन के लिए भी बाहर हो सकते हैं, है ना। तो ऐसी गलतियां ना हो, तो इसलिए ये क्लोज जो आपके जो ऑप्शंस होते हैं, खास करके डेट वेट वाले जो होते हैं, उसमें क्या करना है आपको बहुत ध्यान से कुछ खास तरीके के जो डेट्स है उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको अपने दिमाग में बैठा के रखना है ना। चलिए, तो इसमें सही आंसर 22 जनवरी 1947 को क्या किया गया था, उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया गया था, ये इसका सही आंसर है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। प्रारूप समिति की प्रथम बैठक हुई थी, है ना। अब ये भी देखिए बहुत ज़्यादा क्लोज कर दिया गया है, है ना। 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, तीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस, तीस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस, है ना। अगर आप अच्छे से नहीं पढ़े हैं तो आप भी फील कर रहे होंगे, फील करने लगे होंगे आप कि अब ये ये चीज़ आपको कितना कंफ्यूज कर रही है, है ना। तो ये चीज़ जो है इसमें सही आंसर आपका तीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस है, इसको ध्यान में रखना है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं।
ठीक है, ये आपके 20 क्वेश्चन थे, 20 क्वेश्चन थे जो कि आपको एक दिशा देने के लिए थे। ख़ासतौर पे मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये क्वेश्चन ही आएंगे आपके एग्ज़ाम में, है ना, आ भी सकते हैं, आ जाए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन आपको ये एक दिशा ज़रूर देगा, है ना। तो इसके लिए क्या है, आपको ये दिशा आपको मिल रही है, तो आप हमेशा याद रखिएगा कि आपको पढ़ाई अपनी बहुत बेहतर तरीके से करनी है। पढ़िए, जम के पढ़िए और आप जल्दी से जल्दी सफल होइए और एक बेहतरीन इंसान बनिए, बेहतरीन प्रशासक बनिए। बेहतरीन इंसान और बेहतरीन प्रशासक अलग-अलग नहीं है ना, ठीक है। बहुत सारे आपके देश में आज भी बहुत सारे ऐसे आईएएस ऑफिसर हैं, जो स्टेट लेवल पे जो ऑफिसर्स हैं, उन्होंने ऐसे ऐसे काम किए हैं जिनके लिए हमेशा उनको सैल्यूट करने का मन करता है ना। तो मुझे उम्मीद है कि आप भी एक बेहतरीन इंसान बनेंगे और नो डाउट आप बेहतरीन प्रशासक बनेंगे और देश के लिए एक बड़ा काम करके आप अपना नाम रोशन करेंगे और देश का नाम रोशन करेंगे, ठीक है। तो आज की क्लास यहीं तक, फिर मिलते हैं, धन्यवाद।